हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो आ चुके हैं आप सबके लिए एक नए डेली को। दोस्तों की क्या अपना नेक्स्ट मैच खेलने वाली है RCB के अगेंस्ट और ये मैच कल होने वाला है, यानी कि 21 अप्रैल को दोपहर साढ़े तीन बजे से मैच है। और दोस्तों की क्या अपने होम ग्राउंड पे ही ये मैच खेलने वाली है। तो दोस्तों की क्या टीम की क्या Playing इलेवन हो सकती है इस मैच में, क्योंकि पिछला मैच की क्या टीम हारी है, क्या कोई चेंजेस की क्या टीम यहाँ से करने वाली है, कौन कौन से प्लेयर फिट है, सारी चीज़ें मैं आप सबको डिटेल से बताऊंगा। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो को करते हैं शुरू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर लो। और दोस्तों टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, क्योंकि दोस्तों कोई भी अपडेट आती है, कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट KKR से लेकर आईपीएल से लेकर सबसे पहले आपको हमारे चैनल पे पता चलती है। तो इसी वजह से आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाके आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे क्या नीतीश राणा अगले मैच में खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों मैं आप सबको बता दूं कि नीतीश राणा अभी पूरी तरीके से फिट नहीं है, यानी कि मैच में सिलेक्शन के लिए वो अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों इसी वजह से उनका कोई चांस अभी बन नहीं रहा है Playing इलेवन में आने का। जब वो पूरी तरीके से फिट हो जाएंगे, उनकी इंजरी ठीक हो जाएगी, तब KKR टीम उनको Playing इलेवन में डायरेक्टली ले आएगी। तो अभी जो नीतीश राणा Playing इलेवन में नहीं आएंगे तो बैटिंग ऑर्डर में मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस यहाँ पे KKR टीम करने वाली है। उसके बाद बात करते हैं बॉलिंग में। तो बॉलिंग में आपने पिछले मैच में देखा मिचेल स्टार्क काफी महंगे साबित हुए, उसके बाद वैभव अरोड़ा काफी महंगे साबित हुए, हर्षित राणा ने भी लास्ट ओवर काफी महंगा दिया था। तो दोस्तों क्या कोई चेंजेस वहां से होने वाला है? तो दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ से अभी कोई चेंजेस तो नहीं होने चाहिए। मिचेल स्टार्क को अभी दो तीन मैचेस और मिलेंगे, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया। अगर वहां पे थोड़ा सा भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आता है तो फिर KKR टीम जो है उनको चेंज करने वाली है। वैभव अरोड़ा ने चार मैचेस में सात विकेट लिए, थोड़े से एक्सपेंसिव पिछले दो मैचेस में रहे, लेकिन अभी मुझे लगता है कि उनके साथ ही KKR टीम कंटिन्यू करने वाली है। ऐसा भी हो सकता है कि साकिब हुसैन का भी हम डेब्यू देख सकते हैं, क्योंकि साकिब हुसैन ने काफ़ी इंप्रेस किया था KKR के प्रैक्टिस मैचेस में, काफ़ी सारे लोग उनसे जो इंप्रेस थे और उनको Playing इलेवन में भी मौका मिल सकता है आगे आने वाले मैचेस में। हो सकता है कल ही उनका डेब्यू हो सकता है। और फिर दोस्तों चेतन साकरिया का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि वो डेथ ओवर्स में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं, पावर प्ले में भी अच्छी बॉलिंग करते हैं। तो दोस्तों इसी वजह से चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हर्षित राणा, वैभव अरोड़ा और मिचेल स्टार्क इन तीनों को अभी चेंज करना चाहिए, क्योंकि अभी एक दो मैचेस भले ही खराब गए, लेकिन इनके ऊपर KKR को अभी ट्रस्ट दिखाना। बाकी दोस्तों मेरे हिसाब से Playing इलेवन में कोई चेंजेस नहीं होंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, सबसे पहले ओपनिंग करेंगे सुनील नारायण के साथ फिल सॉल्ट। और दोस्तों ये ओपनिंग कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छी साबित हो रही है KKR के लिए। उसके बाद नंबर तीन पे आएंगे अंगकृष रघुवंशी, नंबर चार पे कप्तान श्रेयस अय्यर, नंबर पाँच पे वेंकटेश अय्यर, नंबर छः पे एंड्रे रसल, नंबर सात पे रिंकू सिंह और नंबर आठ पे रमनदीप सिंह खेलने वाले। तो दोस्तों ये कुछ बैटिंग लाइनअप KKR टीम का होने वाला है। उसके बाद दोस्तों नंबर नौ पे मिचेल स्टार्क, नंबर दस पे हर्षित राणा, नंबर ग्यारह पे वरुण चक्रवर्ती खेलते हुए नज़र आएँगे और इंपैक्ट प्लेयर में हमें जो वैभव अरोड़ा खेलते हुए देख सकते हैं या फिर अगर स्पिनर फ्रेंडली पिच हुआ, थोड़ा सा स्पिनर को ज़्यादा मदद हुआ तो दोस्तों की क्या टीम सुयश शर्मा का भी इस्तेमाल कर सकती है, क्योंकि दिन में मैच होने वाला है तो वहाँ पे आपको पता है कि जब दिन में मैचेस होते हैं तो स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा मदद मिलता है। इसी वजह से हम सुयश शर्मा को भी Playing इलेवन में देख सकते हैं या फिर बैटिंग में अगर ज़रूरत पड़ती है तो अनुकूल रॉय का भी इस्तेमाल किया जा सकता है इंपैक्ट प्लेयर में। तो Playing इलेवन पूरी तरीके से सेम रहेगी, लेकिन यहाँ पे डे मैच है तो हो सकता है कि वैभव अरोड़ा की जगह पे सुयश शर्मा या फिर अनुकूल रॉय को मौका दिया सकता है। बाकी दोस्तों आपको बताना है कि KKR की Playing इलेवन में क्या कोई चेंजेस होने चाहिए और अगर वो चेंजेस होने चाहिए तो वो कौन सा प्लेयर बाहर जाना चाहिए और उनके जगह पे कौन सा खिलाड़ी अंदर आना चाहिए। बाकी दोस्तों आज के लिए इतना ही था। I hope आपको वीडियो पसंद आई पसंद आई लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।